नमस्कार, मैं आपकी होस्ट विभा आज आपके लिए एक ऐसी recipe लेकर के आए हैं जो आप सभी को बहुत पसंद आएगी, बच्चों को भी पसंद आएगी। ये वन पॉट मील है, masala Pulao की recipe, जिसे हम एक ही बर्तन में बनाने वाले हैं। बहुत यमी बनेगा। इसे एक बार खाने के बाद में आप अपना हाथ रोक नहीं पाएंगे, आपका पेट भरेगा, मन नहीं भरेगा। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। recipe पसंद आने पे इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करें। masala Pulao बनाने के लिए यहाँ हमने एक कढ़ाई ले ली है, बड़े साइज़ की लेनी है। इसमें हमने एक चम्मच घी डाल दिया था और बाकी इसमें दो चम्मच हम मस्टर्ड Oil का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप पूरा घी में भी बना सकते हैं, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और यहाँ थोड़े गरम मसाले, थोड़ी सी काली मिर्च ली है हमने पंद्रह से बीस, थोड़े से दालचीनी के टुकड़े, चार पाँच हमने लौंग ले ली है, एक छोटी इलायची, एक चम्मच जीरा और थोड़ा सा जायफल हम ग्रेट करके यूज करेंगे। ये सारे मसाले हमने डाल दिए हैं, जायफल बाद में डालना है। दो बड़े साइज़ की प्याज हमने पीछे से जो हार्ड पोर्शन होता है वो निकाल दिया है, फिर इन्हें स्लाइसेस में कट कर लिया है। और अब हम ये प्याज इसमें डाल देते हैं। अदरक और लहसुन हम साथ में डालने वाले हैं, लेकिन थोड़ा सा प्याज भुन जाएगा फिर हम डालेंगे। यहीं पे हम हरी मिर्च भी यूज करने वाले हैं, लेकिन पहले प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे, उसके बाद ये चीज़ें ऐड करेंगे। तो ये जब पीछे से हार्ड पोर्शन निकाल के प्याज को कट करते हैं ना, तो ये तेल में जाने के बाद पूरे अलग-अलग फाँके हो जाती हैं, बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाता है। इसलिए हम इसे इस तरह से कट करते हैं। और साथ ही में हमने नमक, जितना भी हम पुलाव में नमक डालने वाले हैं वो इसी स्टेज पे डाल देंगे ताकि प्याज थोड़ा जल्दी से भुन जाए। तो यहाँ देखिए प्याज में हमने मिर्च डाल दी थी, अदरक और लहसुन भी डाल दिया है। जब प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई, यानी कि एक मिनट के बाद लगभग। और अब इन सभी चीज़ों को एक साथ मिक्स करके भून लेंगे। तब तक हम बाकी मसाले प्रिपेयर करते हैं। यहाँ आधा कप दही लिया था हमने ताज़ा, उसमें हमने आधा चम्मच हल्दी डाली है, आधा चम्मच मिर्ची डाली है, हरी मिर्च भी डाली हुई है, तो लाल मिर्च की क्वांटिटी कम रखेंगे। और डेढ़ चम्मच के लगभग हम यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड कर रहे हैं। इसी के साथ एक छोटा चम्मच, सॉरी आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पे गरम मसाला डाल लेंगे और इन सभी चीज़ों को एक साथ में मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ में जायफल जो हमने लिया था ना, वो ग्रेट करके इसी में मिक्स कर सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। दही के साथ में मिक्स करने से इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है masala Pulao का, साथ ही कलर भी बहुत बढ़िया आता है, तो इसे ज़रूर डालिए। यहाँ प्याज आप देख रहे हैं बढ़िया सुनहली सी भुन चुकी है। तो अब हम इसमें दो बारीक चॉप किए बड़े साइज के लाल टमाटर डाल देते हैं। इन्हें डालेंगे, मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करके इनको सॉफ्ट होने के लिए हम थोड़ी देर कवर करके पकाएंगे। जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे फिर हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड करने वाले हैं। तो इसे कवर कर दिया है और थोड़ी ही देर में ये देखिए पाँच छः मिनट के अंदर ये टमाटर काफ़ी सॉफ्ट हो गए। ये देख पा रहे हैं ना आप।
बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब इस इस स्टेज पे हम इसमें डालने वाले हैं इस पुलाव में आलू और मटर। तो आलू हमने धो करके काट करके रखे हैं, बहुत बड़े टुकड़े नहीं किए हैं हमने, इसे डाल दिया है। और एक बाउल भर के हमने हरी मटर ताज़ी डाल दी है इसमें। इन सभी को एक साथ मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए हम लो मीडियम फ्लेम पे इन्हें भून लेंगे इस प्याज और टमाटर के साथ में। और उसके बाद जो हमने पेस्ट रेडी किया था वो यहाँ हम ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ दो तीन मिनट हो गए थे इन चीज़ों को एक साथ भूनते हुए। अब ये पेस्ट हम इसमें ऐड कर देते हैं। ये पूरा पेस्ट डाल दिया है, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। और अगर आप दही नहीं डालना चाहते हैं तो दो तीन चम्मच मिल्क क्रीम में इसे मिक्स कर लीजिए, उससे भी बढ़िया टेस्ट आएगा आपके masala Pulao का, बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट आ जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब इन सभी चीज़ों को एक साथ मिक्स करेंगे, थोड़ी देर के लिए हम इन्हें भी खुला रख के चलाएंगे, फिर हम इसे कवर करके पकाएंगे। तो यहाँ थोड़ी देर इसे हमने भून लिया था। अब हम इसे कवर करेंगे और पाँच से छः मिनट पका लेंगे, क्योंकि आलू है इसमें, आलू को थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है पकने में चावल की जगह, चावल जल्दी पक जाता है। तो हमने कवर करके इसे पाँच छः मिनट पका लिया है, बीच में एक दो बार चला भी दिया था। और अब इस स्टेज पे हमने बढ़िया से दो कटोरी बासमती rice भिगा के रखे थे आधे घंटे पहले ही। चावल को भिगा के रखेंगे तो वो बहुत ही बढ़िया बनता है, इसलिए हमने आधा घंटा पहले इसे भिगा के रखा था। पूरा चावल हमने इसमें डाल दिया है और अब हम इसे मसालों के साथ में मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट इसे भी भून लेंगे ताकि इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आए। तो यहाँ पे जितना हमने चावल लिया है, चावल बनाने में जितना पानी लगता है ना, उसी के हिसाब से पानी ऐड करना होगा। फ़िलहाल हम इसे भून लेते हैं, फिर जितना पानी चावल बनाने में लगता है उतना ही पानी ऐड करेंगे और पुलाव को पकने के लिए रख देंगे। अभी आप देख रहे हैं कितना अच्छा सा कलर आ गया है, बहुत ही बढ़िया सी ये recipe बनके तैयार होती है। और अगर आप इस तरह से सब्जी बनाते हैं ना आलू मटर की, तो वो सब्जी भी बहुत ज़्यादा delicious लगती है। यहाँ देखिए तीन चार मिनट हमने इसे भून लिया था, बढ़िया से ये भुन चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैंने जिस कटोरी से दो कटोरी चावल लिया था उसमें डबल पानी लगता है। हम जब इसका चावल बनाते हैं तो हम यहाँ पे चार कटोरी पानी डाल देंगे। तो आप जो चावल ले रहे हैं उसे बनाने में जितना पानी की ज़रूरत होती है उतना ही यहाँ ऐड करना है। मैंने चार कटोरी पानी ऐड किया है, इसी में थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दी है, थोड़ी हम बाद में गार्निशिंग के लिए भी यूज़ करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं।
मिक्स करके हम कवर करेंगे, हाई फ्लेम पे इसमें बॉईल आने देंगे। जब ये अच्छे से उबलने लग जाएगा उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तो यहाँ देखिए बढ़िया से बॉईल हो रहा है, बढ़िया कलरफुल सा पुलाव अभी से दिखने लग गया है। तो उबलने के बाद आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम लो करना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे अब हम इसे पकाएंगे 10 से 15 मिनट, जब तक कि चावल बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो यहाँ 15 मिनट हो चुके हैं और हर एक चावल बिल्कुल खिला खिला सा पका हुआ दिख रहा है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, अच्छे से आप प्रेस करके भी देख सकते हैं, ये बहुत बढ़िया पुलाव रेडी हुआ है। ये masala Pulao बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं डाले हैं, बहुत delicious बनता है। इसे आप जिसे भी खिलाएंगे ना वो आपकी तारीफ़ करेगा और पूरा चट कर जाने वाला है। तो आप इसे एक बार मेरे तरीके से बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें हमने धनिया पत्ती ऊपर से डाल दिया है। गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद 10 मिनट और इसे कवर करके ऐसे ही रहने दीजिए। 10 मिनट के बाद हम ये देखिए पुलाव सर्व कर रहे हैं। कितने बढ़िया से खिले खिले ये masala Pulao के चावल दिख रहे हैं, बहुत बढ़िया लग रहे हैं और ये टेस्टी भी बहुत ही होता है। तो इसे बनाइएगा ज़रूर, सभी को पसंद आएगा। यहाँ मैंने सर्व करने के लिए निकाला है प्लेट में, साथ में हमने रख दिए हैं टमाटर, प्याज, हरी मिर्च और थोड़ा सा अचार, या फिर आप चाहें तो यहाँ पे रायता वगैरह यूज कर सकते हैं, जैसे खाना चाहें, आपकी चॉइस है। और इसे आप इंजॉय करेंगे, आपको बहुत ही पसंद आएगी। देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है ना, बहुत ही यमी बनता है। तो इसे बनाइएगा, खाइएगा, और recipe जब पसंद आए तो मुझे भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही बढ़िया बढ़िया सी रेसिपीज़ लेके आती रहूँ। यहाँ ये recipe बनके तैयार हो गई है, तो अब मैं चलती हूँ। मिलते हैं नई recipe के साथ में। Till then bye bye, have a nice day.